Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 22 मई 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की संभावित सूची में कितने सांस्कृतिक विरासत स्थलों को जोड़ा गया है, तो इसका सही जवाब था छह। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि आयुष्मान भारत कार्यक्रम के तहत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र स्थापित करने में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है, तो इसका सही जवाब था कर्नाटक। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। राष्ट्रमंडल देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों की तैंतीसवीं बैठक के उद्घाटन सत्र की अध्यक्षता किस देश के स्वास्थ्य मंत्री ने की है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी भारत। तो केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राष्ट्रमंडल देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों की तैंतीसवीं बैठक के उद्घाटन सत्र की अध्यक्षता की है। इस सम्मेलन की थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनना है। टीकों तक समान पहुंच सुनिश्चित करना और स्वास्थ्य प्रणालियों एवं आपात स्थितियों के लिए लचीलापन पैदा करना। यह तस्वीर में देखिए, राष्ट्रमंडल की महासचिव सुश्री पेट्रिशिया स्कॉटलैंड, विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस अदनोम और सदस्य देशों के स्वास्थ्य मंत्री भी इस बैठक में उपस्थित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व मेट्रोलॉजी दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 20 मई। तो विश्व मेट्रोलॉजी दिवस हर साल 20 मई को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। यह दिवस 17 देशों के प्रतिनिधियों द्वारा पेरिस फ्रांस में 20 मई 1875 को मीटर कन्वेंशन के हस्ताक्षर दिवस को चिन्हित करता है। इस वर्ष की थीम है स्वास्थ्य के लिए मापन यानी मेजरमेंट फॉर हेल्थ। इस थीम को स्वास्थ्य में मापन की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए चुना गया था। International organisation of legal metrology का मुख्यालय है पेरिस फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन कॉप 26 में पीपल्स एडवोकेट किसे नामित किया गया है, तो इसका सही जवाब option number B David Attenborough. तो इस वर्ष नवंबर में ग्लासगो स्कॉटलैंड में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन के दौरान ब्रिटेन की अध्यक्षता के लिए विश्व प्रसिद्ध प्राकृतिक इतिहासकार सर डेविड अटनबरो को कॉप 26 पीपल्स एडवोकेट नामित किया गया है। प्रसिद्ध संरक्षणवादी सर डेविड अटनबरो को वैश्विक नेताओं और आम जनता को जलवायु कार्रवाई के महत्व के प्रति जागरूक करने, मौजूदा प्रगति पर वार्ता करने और कॉप 26 के दौरान लिए जाने वाले निर्णयों और कार्रवाइयों को उजागर करने का कार्य सौंपा गया है।
मशहूर प्रकृतिवादी और प्रसारक सर डेविड अटनबरो को सोमवार को 2019 के इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्मार्ट सिटी मिशन योजनाओं को लागू करने में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, झारखंड। तो देश के 36 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश के विभिन्न 100 शहरों में चल रही स्मार्ट सिटी मिशन की योजनाओं के क्रियान्वयन की प्रगति के आधार पर भारत सरकार के केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा जारी हालिया रैंकिंग में झारखंड पहले पायदान पर पहुंच गया है। इस सूची में दिल्ली 11वें स्थान पर और बिहार 27वें स्थान पर है। शहरों की सूची में न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन 41वें और बिहार की राजधानी पटना 68वें स्थान पर मौजूद है। इस रैंकिंग में स्मार्ट सिटी मिशन द्वारा संचालित योजनाओं के क्रियान्वयन और प्रगति को आधार बनाया जाता है और विभिन्न कार्यों के लिए अंक निर्धारित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ओपी भारद्वाज का हाल ही में निधन हो गया, वे किस खेल में पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता कोच थे? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, मुक्केबाजी यानी बॉक्सिंग। तो बॉक्सिंग में भारत के पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता कोच ओपी भारद्वाज का नई दिल्ली में लंबी बीमारी से जूझने के बाद निधन हो गया। वह 82 वर्ष के थे। उन्हें 1985 में द्रोणाचार्य पुरस्कार शुरू किए जाने पर बालचंद्र भास्कर भागवत कुश्ती और ओ एम नाम्बियार एथलेटिक्स के साथ कोचिंग को दिए जाने वाले इस सर्वोच्च पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्हें तस्वीर में देखिए, वे 1968 से 1989 तक भारतीय राष्ट्रीय मुक्केबाजी टीम के कोच थे। वह राष्ट्रीय चयनकर्ता भी रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 2021 जी सेवन स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक किस यूनिवर्सिटी में आयोजित की जाएगी? तो इसका सही जवाब option number B, Oxford University. तो भारत 3 और 4 जून को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में होने वाली 2021 जी सेवन स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक में शामिल होने के लिए आमंत्रित अतिथि देशों में से है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को कोविड के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में केंद्र में अपनी भूमिका के लिए चुना गया है, जिसमें विश्व अग्रणी नैदानिक परीक्षण यानी क्लिनिकल ट्रायल्स और कोविड टीकों पर एस्ट्राजेनेका के साथ इसकी गैर लाभकारी साझेदारी यानी नॉट फॉर प्रॉफिट पार्टनरशिप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पूर्व केंद्रीय मंत्री बाबा गौड़ा पाटिल का हाल ही में निधन हो गया, वे किस राज्य से लोकसभा सदस्य चुने गए थे? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, कर्नाटक। तो पूर्व केंद्रीय मंत्री और प्रख्यात किसान नेता बाबा गौड़ा पाटिल का हाल ही में निधन हो गया। 76 वर्षीय बाबा गौड़ा पाटिल वर्ष 1989 में कित्तूर से निर्दलीय विधायक चुने गए थे और वर्ष 1998 में भाजपा के टिकट पर बेलगाम कर्नाटक सीट से लोकसभा सदस्य निर्वाचित हुए। यह तस्वीर में देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में वह ग्रामीण विकास स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ सैन्य सहयोग पर समझौता ज्ञापन पर नवीनीकरण किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, ओमान। तो भारत और ओमान ने 20 मई 2021 को सैन्य सहयोग तथा समुद्री मुद्दों पर समझौता ज्ञापन एमओयू पर नवीनीकरण किया है। सैन्य सहयोग पर हस्ताक्षर समारोह रक्षा मंत्रालय मस्कट में आयोजित किया गया।
इस दस्तावेज पर रक्षा मंत्रालय के महासचिव डॉक्टर मोहम्मद बिन नासिर अल जाबी और ओमान में भारत के राजदूत श्री मुनु महावर ने हस्ताक्षर किए। समुद्री मुद्दों पर सहयोग पर एमओयू पर ओमान की रॉयल नेवी के कमांडर तथा समुद्री सुरक्षा समिति के प्रमुख rear admiral Saif bin Nasser Al Rahbi और श्री मुन्नू महावर ने सामुद्रिक सुरक्षा केंद्र में हस्ताक्षर किए। बात करें यहाँ पर ओमान की तो इसकी कैपिटल है मस्कट, करेंसी है ओमानी रियाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्वाधीनता पुरस्कार किस देश द्वारा प्रदान किया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, बांग्लादेश। तो प्रधानमंत्री शेख हसीना ने नौ व्यक्तियों और एक शोध संगठन को बांग्लादेश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार स्वाधीनता पुरस्कार 2021 प्रदान किया है। यह पुरस्कार बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, साहित्य और संस्कृति में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए लोगों या संगठनों को प्रदान किया जाता है। बांग्लादेश कृषि अनुसंधान परिषद ने अनुसंधान और प्रशिक्षण श्रेणी में पुरस्कार प्राप्त किया। यह पुरस्कार 1977 से दिया जा रहा है। यहाँ तस्वीर में देखिए, इसकी घोषणा बांग्लादेश के इंडिपेंडेंस डे से पहले की जाती है। पुरस्कार प्राप्त करने वालों को एक स्वर्ण पदक और पांच लाख रुपए का इनाम दिया जाता है। बात करें यहाँ पर बांग्लादेश की तो इसकी कैपिटल है ढाका, करेंसी है बांग्लादेशी टका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने कोविड 19 के सिम्टोमेटिक रोगियों के घरेलू परीक्षण के लिए किस किट को मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, कोविसेल्फ। तो आईसीएमआर ने होम टेस्टिंग के लिए कोविसेल्फ किट को मंजूरी दे दी है। परीक्षण व्यक्ति को स्वयं का परीक्षण करने में सक्षम बनाएगा। आईसीएमआर ने अपनी एडवाइजरी में कहा कि उपयोगकर्ता को परीक्षण के लिए अपने मोबाइल फोन पर माई लैब ऐप को डाउनलोड करना होगा। ऐप परीक्षण प्रक्रिया का एक व्यापक गाइड है और रोगी को पॉजिटिव या नेगेटिव टेस्ट रिजल्ट्स प्रदान करेगा। इस रैपिड एंटीजन परीक्षण के लिए केवल एक नाक के स्वैब की आवश्यकता होगी। परीक्षण प्रक्रिया को पूरा करने के बाद उपयोगकर्ता को उसी मोबाइल फोन के साथ परीक्षण पट्टी की तस्वीर क्लिक करनी होगी, जिसका उपयोग मोबाइल ऐप डाउनलोड करने और उपयोगकर्ता पंजीकरण के लिए किया गया है। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने 19 मई 2021 को राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को महामारी रोग अधिनियम 1897 के तहत म्यूकोर्मिकोसिस या काले कवक को एक नोटिफाइड बीमारी घोषित करने को कहा है। हरियाणा इसे पहले ही नोटिफाइड बीमारी घोषित कर चुका है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो कॉमनवेल्थ कंट्रीज की थर्टी थर्ड मीटिंग को इंडिया ने चेयर किया। वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे 20 मई को मनाया जाता है। UN climate change summit COP 26 में पीपल्स एडवोकेट के रूप में डेविड एटनबरो को नामित किया गया है। स्मार्ट सिटी मिशन स्कीम में झारखंड ने टॉप किया है।
बॉक्सिंग के पहले द्रोणाचार्य अवार्डी कोच ओपी भारद्वाज का हाल ही में निधन हो गया। G seven health ministers meeting Oxford University में आयोजित की जाएगी। कर्नाटका से इलेक्टेड लोकसभा मेंबर बाबा गौड़ा पाटिल का हाल ही में निधन हो गया। इंडिया और ओमान ने अपने मिलिट्री कोऑपरेशन एमओयू को रिन्यू किया है। स्वाधीनता पुरस्कार बांग्लादेश का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और आईसीएमआर द्वारा अप्रूव्ड सेल्फ टेस्टिंग किट का नाम है कोविसेल्फ। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, विश्व मेट्रोलॉजी दिवस कब मनाया जाता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी मिशन योजनाओं को लागू करने में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारे दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। साथ ही साथ घर पर रहिए, सेफ रहिए। Thank you so much.